हेलो प्रेंट्स वेलकम तो माई चैनल और आज मैं आपके लेके आया हूँ एक पॉटेवल मस्कुटो नेट जो की मैंने अमजोन से इसे करदा है रुपीज ट्रिपल नाइन में और ये इसका साइज है 4x6 और देखिये ये बिसीकली एक फ्रेम टाइप है और ये फ्रेम के अ का रॉड है जिसे ऊपर से एक प्लास्टिक का आप यह देख सकते हैं एक प्लास्टिक का कवर है जिससे यह कवर्ट किया हुआ है तो चलिए इसे खोल के देखिए हैं और ये देखिए इसका नेट है इसमें पूरा प्रोसेस दिया हुआ है इजी टू प्रोसेस यह एलिगेंट फेबिकेजन सेलर है अब जैसा कि इसमें दिखाया गया है इसके साथ नॉट्स को हम लोग अभी खोल रहे हैं नॉट्स को खोलने के बाद इसके स्प्रेट फ्रेम को स्प्रेट करना है और उस फ्रेम के ऊपर फिर मोस्कुटो नेट को लगाना है जैसा कि इसमें दिया गया है और उसे लगाने के बाद इसे नॉट करने के लिए कर रहे हैं और फिर इसे बाद में यह हम यूज कर सकते ह तो चलिये देखते हैं तो फिलाल इस फ्रेम के साई नॉट्स हम लोग ने खौल दिये anfram को लिपाएगा देखे यह जहां पर इसके सारे वायर प्लास्टिक के पाइक का कवर है तो चलिए इसे खोला जा रहा है पैकेजिंग बहुत अच्छी थी और जब तक कि खोलता चले देखनेते हैं यह वो निट है देख सकते हैं और यह इस फ्रेम को इस तरह से आपको श्रिट कर लेना है आप यह चाहे तो बेट पर भी हूज कर सकते हैं और अगर आप फ्लोर पे कोई मैंटिस लगा कर सौना चाहते हैं तो वहां पर भी इसे बड़ी आसानी से यूज़ किया जा सकता है तो चलिए अब नेट को बाहर निकाल लेते हैं चलिए नेट को क्वालिटी थोड़ी देख लेते हैं कैसी है तो एक फैब्रिक की नहीं वही लाइन थेट से बनी भी नेट है आप देख सकते हैं इसका और चलिए इसमें एक बहुत अच्छा चीज है कि जैसा कि आप बजार से अगर जब कोई मुस्कुरी निट खड़िते हैं तो आपने उसमें देखा होगा उसके हेंड में टक करने के लिए बहुत ही लो क्वालिटी का फैब्रिक दिया होता लेकिन जहां तक इसके फैब्रिक की बात है इसकी क्वालिटी भी मुझे अच्छी लग रही है और इसका स और सारे नौट स्पान देने के बाद ये चीज इससे लगाने के पहले आप सियोर कर लिजिए कि कौन सा सीधा है तो चलिए काम करते हैं हम लोग इससे लगा कर ये आपको दिखाते हैं कि तो जैसे आप देख सकते हैं ये हमने उपर से को स्पेड करने के बाद मोस्कूरूने को डाल दिया है अब अब को कि आपको है कि इस अब नोट से बांद सकते हैं तो आप देख सकते हैं इसमें इस तरह के पीसेस दीए गए है अलग-अलग जगा में लेस जिसे आप अंदर में जाकर बान सकते हैं इसे बानने से होगा क्या कि नेक्स टाइम जब आप इसे क्लोज करने के बाद फिर से यूज करेंगे तो आप का जो निट है वो सही जगा पर टिका रहेगा चलिए इसे ब इसका साइज 4 भाई चोका है लेकिन यह बिट 5 भाई 6 का है इसलिए यह थोड़ा च्छोटा हो गया है यह आप देख सकते हैं लेकिन इसलिए आप जब इसको उर्डर देए तो सबसे पहले आप अपने बेट का साइज को माप लीजिए और बेट के साइज के ही एक वर यह एक 8,99 और 999 का भी आताय तो €1200 में और इसमें ही difference है कि इसका knit की quality अब अग्शा सू रूपए के लेंगे तो फ्रेम आपको ही मिलने वाला है फ्रेम में कोई difference नहीं होगा लेकिन जो quality होगी हो नीट की quality इससे बैतर होगी रहतले तक इस नेट की बात है इसकी भी quality अच्छी है बाजार में आप चोद तीन-चार सु रुपए से मौस्कुतिनेट खरिते हैं उससे बहतर quality है स्टिचिंग की quality भी अच्छी है जहां तक मैं देख सकता हूं इसमें single stitch ही है लेकिन बहुत साइस single stitch करके दिया गया है जैसे कि मैंने बता चुका हूँ fabric की quality भी अच्छी है और इसमें double stitch के use किया गया है इसे आप अराम से अगर चाहें तो bed में टक भी कर सकते हैं जो कि आपका choice है तो हमारा यह नेट देखिए, तयार है यह बहुत ही easy है to use करने के लिए इसे use करने के बाद रखना भी बहुत आसान है आपको बस कुछ नहीं करना है जिस तरह से इस frame को लगाने के समय हमने लगाया था इसे आप इस तरह से लिजे और close कर दिये और सोने के समय वापस उसी तरह से आप उठाइए और इसे बस लगा दिजिए और यह रेडि टू यूज़े आप चाहे तो इसे टक भी कर सकते हैं इसमें टक करने के लिए मिज़े से अमने बता है इसमें और एक श्रा कपड़ा दिया गया है और आप हाँ और एक पार डेमो देख लिए इस तरह से धीरे से फ्रेम का ख्याल लगते हुए एक फ्रेम के उपर जाएगा और इस तरह से इसे आप क्लोज कर सकते हैं तो इसे बंद करके नॉट भी कर सकते हैं जो कि मैं आपको दिखा देता हूं इस तरह से बंद कीजिए अगर आप किसे बेट पर नहीं रखना है इसे आप इस तरह से फोल्ड करके आप चाहे तो असी से बंद के भी रख सकते हैं तो अगर आपको बंद के रखने का मन नहीं है अगर आपको इस तरह टाइम टेकिंग लगता है तो आप इसको ऐसे भी किसी भी जगह पर अपने खाली ज